पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जैसा वो उनको सूचना मिल रही है, भारतीय जनता पार्टी का जो वोट है वो एकदम इंटैक्ट है, उसमें कोई बहुत ज्यादा दर, वो नहीं दरका है। आपको ऐसा लग रहा है कि ये स्थिति है?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी को वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का जो कैडर वोट है, जो उस विचारधारा का वोट है, जिसे कहते हैं कि आरएसएस का वोट है, वो बिल्कुल नहीं दरकेगा और न दरकता दिख भी नहीं रहा है। लेकिन वो वोट है कितना, इस चीज को समझना पड़ेगा, क्योंकि देखिए 2017 के चुनाव के पहले आप देख लिए भारतीय जनता पार्टी की वहां पर स्थिति क्या थी पश्चिम उत्तर प्रदेश में, नगण्य थी।
हम्म।
और जहां आप इतनी बुरी हालत में थे, चंद सीटों के साथ आप खड़े थे, उस, उस पश्चिम उत्तर प्रदेश में आज आप ये बात कर रहे हैं कि हाँ हम पूरा जीतने जा रहे हैं और सारी चीजें, तो आप इस चीज को समझिए कि जो इन्होंने वोट परसेंटेज है, सीटें हैं, सारी चीजें वहां पाई, वो एकदम से बिल्कुल इजाफा हुआ था, यूं गया था।
जी।
तो जब ये ग्राफ यूं गया तो इसका मतलब है वो फ्लोट हुआ वोट है, वो कोई आपका कैडर वोट नहीं है। आप एक चीज समझिए, वहां की समस्या क्या है। वहां समस्या ये है कि आपने पिछला चुनाव जो जीता था वो हिंदू मुस्लिम के सिर्फ कार्ड पे जीता था। इस बार वो कार्ड जी, इस बार वो कार्ड नहीं चल रहा है, नंबर एक।
डिवाइड पे
अब जो आपको वोट देने वाले लोग भी थे, जिनमें ब्राह्मण भी हैं, कुछ पंजाबी भी हैं, कुछ दूसरे भी हैं, तो वो सब आज बात कर रहे हैं। बहुत सारे लोग व्यापार से जुड़े हुए हैं, उनके व्यापार तबाह हुए हैं। बहुत सारे लोग हैं जिनकी फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं नोएडा और उसके आसपास के इलाके में, जो गाजियाबाद में आप देखिए तो वो बुरी स्थिति में है। उन सबसे आप क्या उम्मीद कर रहे हैं कि वो होंगे? मैंने बात करी तो मुझे कहते हैं कि भाई साहब क्यों दें वोट, इनसे तो अच्छे थे कम से कम अखिलेश के समय में हमारे लिए ये तो ठीक था। तो आप ये समझिए कि ये स्थिति सामने स्पष्ट नजर आ रही है। और अब देखिए, जाट और मुसलमान का जो इन्होंने बंटवारा किया था वो आज एक होता नजर आ रहा है, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। जो इन्होंने आ, क्या कहते हैं पलायन वाला चलाया था उसी समय चुनाव के समय में आपको याद होगा, वो पलायन वाला अब सब सच सामने आ चुका है। अब सारी चीजें, उसका कोई बहुत बड़ा आ, असर नहीं है और वो झूठ सामने है। उसके बाद में आप चाहे आ, मैं कह रहा हूं कि आप शामली में देख लीजिए, कैराना और मुजफ्फरनगर साइड में देख लिए, उधर भी देख लिए, तो अब लोग बात करने लगे हैं उन चीजों को लेकर। जो वैश्य समुदाय के लोग हैं वो भी अब बट गए हैं। जो भाजपा में भाजपा में बहुतायत है, लेकिन उसके बाद वो सपा की तरफ आए हैं, बहुत सारे लोग आए हैं और उन्हें आज आरएलडी और सपा का गठबंधन वहां एक मजबूत स्थिति में नजर आता है। ऐसी स्थिति में वो पंगा भी नहीं लेना चाहते हैं, उन्हें लगता है कि कल के दिन समस्या भी ना हो। तो इस दृष्टिकोण से कोई जिस तरह भारतीय जनता पार्टी का झंडा उठा के घूमते थे, आज कोई नहीं घूमता नजर आ रहा है। तो वो स्थितियां है, गांव के अंदर एंट्री नहीं मिल रही है भाजपा के लोगों को। तो जब ये हालात हो रहे हो, मथुरा में भी आज ऐसे ही एक घटना हुई है, वहां पर भी एंट्री नहीं मिल रही थी, छाता में हुई है जो मथुरा में ही पड़ता है। तो ये सब चीजें लगातार हो रही हैं और स्थिति ये है यहां से लेके आपको पता है आगरा में मुझे लगता है अच्छी स्थिति में है भारतीय जनता पार्टी, लेकिन वहां भी वो बहुत भयंकर एंटी इनकम्बेंसी को फेस कर रही है। फतेहपुर सीकरी साइड में उधर बड़ी बुरी स्थिति है। तो इन सब स्थितियों में वहां के जो सांसद हैं वो मुझे बता रहे थे कि भाई साहब समझ में नहीं आ रहा है कि लोग किस तरफ जाएंगे, क्या करेंगे, कुछ अब खुल के ही नहीं आ रहे। तो आप समझ लीजिए कि उनकी भी ये स्थिति है। तो ये स्थितियां आप पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में आप देख सकते हैं और जो स्थिति एकदम से इनकी राइज करी थी वो एकदम से वो नीचे आई है, क्योंकि आप देखिए ना वोट कितना था आपके पास, आपके पास में वहां पर पश्चिम उत्तर प्रदेश में टोटल आपको 11% वोट मिला था और 11% वोट मिला था 2017 के पहले तक। वो वोट आपका जो बढ़ के 28% के आसपास पहुंच गया था पश्चिम उत्तर प्रदेश में। तो आप ये समझिए कि जो ये आपका वोट है, ये वोट आपको खुद बता रहा है कि आप एकदम से किस स्थिति में आए थे। तो उन स्थितियों को देखिए, और बहुत सारी सीटें इन्होंने बड़े छोटे से अंतर से जीती थी। तो उन सब स्थितियों में एक चीज समझ में आती है कि अब टक्कर जो है बड़ी कायदे से है और पश्चिम उत्तर प्रदेश उन्हें बहुत कायदे से इस चीज को दिखा रहा है।